Hello traders, welcome back to my channel EquityStar. Traders, आज की इस video में हम लोग देखेंगे Intraday Levels कैसे निकालते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रहा था, क्योंकि मैं डेली बेसिस पे एनालिसिस करता हूं, उसमें सारे लेवल्स ऑलरेडी निकाला रहता है, जिससे कि मैं सिर्फ लॉजिक और एक्सप्लेन करता हूं। तो उसमें बहुत सारे लेवल्स जो मैं निकालता हूं वहां पर लिखता हूं, तो बहुत लोगों को प्रॉब्लम आती है कि सर ये आप करते कैसे हैं, मुझे नहीं पता। तो गाइज वहाँ पे क्या होता है, Intraday Levels अगर आप निकालने जान गए कि किस लेवल से मार्केट रिएक्ट करेगा, जैसे कि ये सपोर्ट ले रहा तो यहाँ से ऊपर जा रहा है, सपोर्ट और मेनली जो है रेजिस्टेंस, ये दोनों कैसे ड्रॉ करते हैं, क्या-क्या मेन पॉइंट होता है जिसको फोकस करते हैं, और एग्जैक्टली उसी पॉइंट से जो लेवल होता है उसी लेवल से मार्केट रिवर्ट कर जाता है या फिर वहां से एक ब्रेकआउट मिल जाता है। तो ये कैसे होता है, आज हम लोग इस video में कंप्लीटली इसको कवर करने वाले हैं। मैं आज कंप्लीटली आपको बता और सिखा के जाऊंगा। video को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। आज के बाद आपको इस इससे रिलेटेड मतलब Intraday Levels को कैसे निकालते हैं इससे रिलेटेड कोई भी वीडियोज देखने की जरूरत नहीं होगी। तो video में कंप्लीटली बने रहना। तो video को शुरू करने से पहले गाइस टू द पॉइंट चलते हैं। अगर इस चैनल में आप लोग न्यू है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और video पसंद आता है तो video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। सबसे पहले अगर हम मान के चलो कि यहाँ पे आज हम इस डे का बात करते हैं, ठीक है, आपको जिससे समझ में आए, मैं इधर भी जो मार्केट कल ओपन नहीं हुआ मंडे के लिए, इसका भी मैं आप लोग को लेवल बता सकता हूँ, लेकिन जो डेटा है नहीं, जो अवेलेबल है नहीं, उसके लिए एक्सपेक्टेशन करने से बेटर है कि जो चीज़ें अवेलेबल है, जैसे जो डेटा अवेलेबल है उसको मैं आपके कर, आपको करके दिखाता हूँ, जिससे कि आपको सारी चीज़ें यहाँ पे सॉल्व हो और समझ में भी आए। अगर मान के चलो कि हमको इस दिन का पूरी तरीका से एनालिसिस करना है कि मार्केट कैसे बिहेव करेगा, क्या करेगा, तो सबसे पहले हमको क्या देखना होता है, इसके प्रीवियस डे के डेटा को। हम अगर जो अवेलेबल है, जैसे कि ये अवेलेबल है, तो हम इस दिन के पूरी तरीका से डेटा को देखेंगे और यहाँ पे सिंपल हमको तीन चीज़ों को सबसे पहले यहाँ पे फॉलो करना है। सिर्फ क्या करना है वो देखिए, यहाँ पे पहले आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन ले लेना है। सबसे पहले इस दिन को अगर देखना है तो इसका सबसे बॉटम यानी कि लो जो लगाया है वो देख लेंगे। यहाँ पे देखिए मार्केट जो ओपन हुआ ये लो है, ठीक है, सिंपल समझते जाइए। मतलब इस दिन का होल डे की हम बात कर रहे हैं, इसमें जो भी कैंडल का प्योरली पूरी तरीका से जो लो होगा वहां पे हम लोग एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, ठीक है, समझ में आ गया, सबको आ गया होगा। इसके बाद जो इसी का सबसे हाई है, यहाँ पे देखिए ये हाई है यहाँ पे, ठीक है, तो इसके मतलब प्रीवियस डे के लो एंड प्रीवियस डे के हाई तो पूरी तरीका से हम लोग यहाँ पे एक लेवल ऊपर में और एक लेवल नीचे में ड्रॉ कर लेंगे। तो ये क्या होगा, एक तरह से प्रीवियस डे का जो भी हाई लो मार्केट बनाया ओवरऑल वो हमारा यहाँ पे ड्रॉ हो गया। अब ये जो है हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा और नीचे में जो है वो सपोर्ट का काम करेगा, ठीक है, इतना क्लियर है। अब देखो यहाँ पे हम लोग को क्या करना है, इसके बाद करना है कि इसके लिए जब मार्केट लास्ट में क्लोज हुआ होगा, वो भी क्लोजिंग भी तो होगा एक, तो क्लोजिंग देखिए ये वाला कैंडल है, यहाँ पे क्लोजिंग है, ठीक है, आप लोग जाके देखना लास्ट वाला कैंडल ये वाला है, तो यहीं पे मार्केट क्लोजिंग हुआ है, एक तरह से ये पिनबार कैंडल बना हुआ है, तो सिमिलरली यहाँ पे क्लोजिंग हुआ है। अब मैं आपको यहाँ से यहाँ से देखिए क्या चीज़ हुआ, ऊपर में आपको रेंज रेजिस्टेंस मिल गया और नीचे में आपको एक सपोर्ट मिल गया, ठीक है। अब इतना ही आपको क्या क्या मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया, सिर्फ मैंने प्रीवियस डे का हाई को, प्रीवियस डे के लो को यहाँ पे ड्रॉ किया। इसके बाद जो मार्केट लास्टली क्लोज हुआ था क्लोजिंग के टाइम में, वो क्लोजिंग पे मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दिया। ये तीन लाइन मुझे यहाँ से आ गया, ठीक है। किसी को कोई डॉट नहीं हुआ होगा। अब देखिए इतना ही लाइन से हम लोग को पता नहीं चलेगा, हमको इसके एक दिन पहले भी जाना पड़ेगा। मान के चलो कि ये दिन है, अब मैंने क्या किया, इस दिन को कंप्लीटली यहाँ पे तीन लाइन ड्रॉ कर लिया। अब इसके पहले जो आएंगे तो इसका भी तो तीन लाइन होगा इस दिन का, क्योंकि इसका हाई होगा एक, एक इसका लो होगा, एक इसका क्लोजिंग होगा। तो मैं उसको भी ड्रॉ कर लेता हूं, जिससे कि आपको क्लियरली देखिए यहाँ पे सारी चीजें क्लियर कट में मैं बता रहा हूं। यहाँ पे देखिए इस दिन का हाई है, देखिए कंप्लीटली हाई ये है। अब इस दिन का अगर हम लो को देखते हैं तो वो देखिए यहाँ पे है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्लियर कट आपको समझ में आ रहा होगा कि मैंने क्या किया पहले, देखिए पहले क्या किया मैंने, इस दिन को तीन, तीन लाइन इस दिन का मैंने ड्रॉ कर लिया, ठीक है। ये दोनों लाइन यहाँ पे हाई और लो क्लोजिंग, फिर मैंने इसका हाई और इसका लो और, और इस दिन के क्लोजिंग की अगर बात करते हैं तो वो देखिए यहाँ पे ग्रीन कैंडल बना हुआ है, यहाँ पे मैंने ड्रॉ कर लिया। अब इतना ड्रॉ करने के बाद आपको क्लियर कट यहाँ पे सिक्स लाइन ओवरऑल दिख रहा होगा, तीन लाइन इस दिन का और तीन लाइन इस दिन का, ठीक है। तो ये ऊपर में जो भी रिप्रेजेंट करेगा ये रेजिस्टेंस को रिप्रेजेंट करेगा और नीचे में जो होगा वो सपोर्ट को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। अब देखिए कुछ लाइन की जरूरत जैसे नहीं है, जैसे कि मान के चलिए यहाँ से यहाँ तक मार्केट आया, यहाँ पे गया, तो यहाँ पे कंटिन्यू फोर लाइन हो गया, तो ज़्यादा लाइन भी आपको जो है ना कॉम्प्लेक्स कर देगा। तो यहाँ पे कुछ लाइन की ज़रूरत हमको जैसे नहीं है, जैसे किस किसका ज़रूरत नहीं है कि ये लाइन का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखिए क्यों मैं इस लाइन को हटा रहा हूँ उसका रीज़न समझिए। यहाँ पर जो मार्केट आया, यहाँ पर तो इसके नीचे देखिए इस तरीका से काम कर गया है, यहाँ पर भी उतना इंपॉर्टेंस नहीं है, मार्केट यहाँ पे काम कर गया, यहाँ पर भी उतना इंपॉर्टेंस नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन और ये वाला नीचे में सपोर्ट लाइन ये वाला काम कर रहा है और इसके ऊपर ये वाला रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। तो हमारे लिए ये वाला जो लाइन है ना, इसको हम लोग रिमूव कर देते हैं। तो अब देखिए कितना सॉलिड यहाँ पे क्लियर कट दिख रहा है। और इसको रिमूव करने के बाद कुछ लाइन हमको ड्रॉ भी करना होता है, तो वो लाइन क्या है, कैसे ड्रॉ करेंगे, उसको इंपॉर्टेंटली आप लोग समझिए। कुछ लाइन रेजिस्टेंस को ड्रॉ कर रहा है, कुछ लाइन यहाँ पे सपोर्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब देखिए कोई कोई लाइन जैसे मिस किया हुआ है, जैसे मैं आपको दिखाता हूं कैसे इसको हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे बता दूं कि सबसे पहले यहाँ पे देखिए कौन लाइन मिस कर रहा है। जब हमने यहाँ पे ये वाला प्रीवियस इस दिन का जो हाई को यहाँ पे ड्रॉ किया है, यहाँ पर हाई तो ड्रॉ कर लिया, लेकिन इसके ऊपर भी मार्केट यहाँ पे आया है, देखिए यहाँ पे आया है और यहाँ पे आया है। इसका मतलब है कि अगर यहाँ से भी हम एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं इस तीन लाइन को मिलाते हुए, तो एक हमारा ये रेंज बन जाएगा, ठीक है। और छोटा सा रेंज है तो हम लोग हम लोग इसको as a range resistance consider कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे जैसे ड्रॉ करते हैं तो देखिए सिमिलरली यहाँ पे एक चीजें और बता दूं, कभी-कभी क्या होता है, जैसे यहाँ पे देखिए टच कर गया है, यहाँ पे नियरली आया है, टच नहीं किया है, यहाँ पर भी नियरली आया है, टच नहीं किया है, तो इसको ऑलमोस्ट बोलेंगे ये लाइन हमारा सेटिस्फाइड है, ठीक है।
अब हम लोग को यहाँ पे देखिए कोई चीज़ें क्लियर कट, यहाँ पे कोई चीज़ें है जो पता नहीं चल पा रहा है, सब कुछ यहाँ पे आपके सामने निकल के आ गया। अब हम लोग इतना ही, बस इतना ही करना है और यहाँ पे कोई बड़ा रोल नहीं है। अगर आपको और कोई लगता है, जैसे कि देखिए नीचे में भी एक पॉइंट मैं आप लोग को दिखाता हूँ, जैसे यहाँ से मार्केट गया हुआ है, देखिए यहाँ से मार्केट गया हुआ है और यहाँ पे देखिए एक रेंज टाइप से लग रहा है जहाँ से मार्केट ऊपर गया हुआ है, तो यहाँ भी आप ड्रॉ कर सकते हैं। सिंपल सी बात है, कम से कम दो से तीन पॉइंट जो है ना ऐसा होना चाहिए जहाँ से मार्केट का रिफ्लेक्शन आना चाहिए। तो देखिए एग्जैक्टली मैंने यहाँ भी ड्रॉ कर दिया, तो अब ये लेवल एक रेंज सपोर्ट हो गया, ये वाला कंप्लीटली आप लोग को दिख रहा होगा रेंज सपोर्ट, और ऊपर में जो मैंने ड्रॉ किया ये वाला एक रेंज रेजिस्टेंस हो गया। किसी को कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आना चाहिए, बहुत सिंपल है गाइस, बहुत सिंपल है। और ये सब मार्केट में इसी तरीका से आप करेंगे, टाइम फ्रेम यहाँ पे मैटर नहीं करता है, कोई भी जिस टाइम फ्रेम में आप लेते हैं इसी टाइप से ड्रॉ करेंगे, ठीक है। उसका भी आपको डे है, डे लो और क्लोजिंग आपको मिल जाएगा। दो तीन दिन तक का आप ड्रॉ कर लेंगे, उसके बाद अपने आप आपको पता चल, चल जाएगा कि जहां पे रिमेनिंग रहेगा। जैसे कि यहाँ पे रिमेनिंग था, दो पॉइंट मिल रहा था, मैंने मिला दिया, तो सिंपल सा ये रेंज सपोर्ट हो गया। अब देखो प्योरली देखो मार्केट यहां से गया इसी लेवल को फॉलो करते हुए ऊपर गया है, यहां से नीचे आया इसी लेवल को फॉलो करते हुए ऊपर। कोई भी लेवल ऐसा है जिसको काम नहीं कर रहा है मार्केट, एग्जैक्टली वो लेवल है ही नहीं। इतना आसानी से आपने यहाँ पे ड्रॉ किया और एग्जैक्टली आपके अकॉर्डिंग मार्केट यहाँ पे देखिए काम कर रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि पूरा यूट्यूब पे आप देखना इतना सिंपल वे से और इतना सिंपल तरीका से कोई नहीं बताया होगा, ठीक है। देखिए आपको मैंने नॉर्मल से यहाँ पे सारी चीजें ड्रॉ करने के लिए बता दिया। अब मान के चलो कि जब मार्केट यहाँ पे नेक्स्ट डे ओपन होगा तो हम लोग किस तरीका से डिसीजन ले सकते हैं कि मार्केट यहाँ से अपसाइड रहेगा या फिर मार्केट यहाँ से डाउन साइड रहेगा, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। गाइज इस पॉइंट को बताने से पहले मैं आप लोग को बता दूं, अगर आप लोग बिगनर्स है या फिर आपके पास कैपिटल कम है, जस्ट आपने स्टार्ट किया stockmarket, तो आपके पास मे बी हमको लगता है कि टेन के, ट्वेंटी के या फिफ्टीन के से आपने स्टार्ट किया होगा। तो गाइज ये कैपिटल लॉस होने से पहले मैं आप लोग के लिए एक बेस्ट ऑफर लाया हूं। अगर इतना ही कैपिटल है और मार्केट को स्टार्ट कर रहे हैं तो गाइज सिर्फ आपको मेरे लिंक से डीमैट अकाउंट ओपन करना है। video के डिस्क्रिप्शन में, इसी video के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से ओपन कर सकते हैं। मुझे TELEGRAM पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। कॉन्टैक्ट करने के बाद वहां पे आपको प्राइवेट TELEGRAM चैनल में ऐड किया जाएगा जिसका वैलिडिटी लाइफ टाइम के लिए रहेगा। जी हाँ, वहां पे कोई चार्जेज नहीं होगा, वैलिडिटी लाइफ टाइम के लिए होगा। और वहां पे अगर हम ट्रेनिंग देते हैं, ट्रेनिंग भी आपको फ्री में दिया जाएगा। मतलब जितना भी चीज़ें होती है stockmarket से रिलेटेड एवरीथिंग आपको वहां पे फ्री में मिलेगा, कोई चार्जेज नहीं है। सिर्फ आपको अकाउंट ओपन करना है। video के डिस्क्रिप्शन में TELEGRAM चैनल और अकाउंट ओपन करने का लिंक दोनों मिल जाएगा, वहां से अकाउंट ओपन करके मुझे कांटेक्ट कीजिए। और ये अपॉर्चुनिटी एक लिमिटेड टाइम के लिए है, ज़्यादा दिन के लिए ऐसा मौका नहीं मिलेगा, कम टाइम के लिए है। जितना जल्दी होता है अकाउंट ओपन करके आप मुझे वहां पे कांटेक्ट कर सकते हैं।
अब गाइज हम लोग पॉइंट पे आते हैं। अब मैंने आपको सारे Levels ड्रॉ करने के लिए बता दिए। अगर मुझे जो डेटा अवेलेबल है उस डेटा के अकॉर्डिंग मैंने सपोर्ट रेजिस्टेंस यहाँ पे सारी चीज़ें ड्रॉ कर लिया, ठीक है। अब बात आती है कुछ लाइन, ट्रेंड लाइन भी तो होती है। ट्रेंड लाइन सिंपल सा है, ट्रेंड लाइन को करने के लिए यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है, आप कर भी सकते नहीं भी कर सकते, सपोर्ट रेजिस्टेंस के अकॉर्डिंग आपका काम हो जाएगा। अदरवाइज देखिए यहाँ पे एक चीज़ क्या होता है, ट्रेंड लाइन जो होता है ना थोड़ा सा यहाँ पे कर्व होता है। कर्व मतलब कि जैसे कि ये जो है एक ट्रायंगल इस टाइप से मार्केट में चलेगा, लेकिन सपोर्ट रेजिस्टेंस एक हॉरिजॉन्टल लाइन में सीधा यहाँ पे स्ट्रेट लाइन में चलता है। बस इतना ही यहाँ पे डिफरेंस है। जिस तरीका से सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को हमने यहाँ पे हाई और लो करके यहाँ पे ड्रॉ किया, लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें भी टू पॉइंट्स एटलीस्ट इस लाइन को मिलना चाहिए क्रॉस करके। जैसे यहाँ पे पॉइंट आया मिला और इसके ऊपर गया मार्केट, trending अप शो कर रहा है। अगेन यहाँ पे आया रिट्रेस किया, ट्रेंड अप गया यहाँ से रिजेक्शन के बाद। इसका मतलब है कि इस ट्रेंड लाइन को मार्केट फॉलो कर रहा है और यहाँ पे एज ए सपोर्ट काम कर रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, यही चीज़ें है ट्रेंड लाइन। अब ट्रेंड लाइन आप लोग को मैंने बता दिया, जो मेन चीजें हैं वो अब शुरू होगा। अब मान के चलो कि मार्केट इस दिन ओपन होने वाला है। अब हम लोग कैसे डिसाइड करेंगे कि यहाँ से मार्केट अप साइड जाएगा और यहाँ से मार्केट डाउन साइड जाएगा, ठीक है। इस पे बात कर लेते हैं। यहाँ से आपको ट्रेंड क्लियर हो जाएगा अभी जो मैं बताने जा रहा हूँ। यहाँ पे करना क्या है कि प्रीवियस डे का हाई, ये जो हाई है ये, और प्रीवियस डे का क्लोजिंग, ये दोनों देखेंगे कहाँ पे है सबसे पहले। तो इसका हाई यहाँ पे है, क्लोजिंग यहाँ पे है, ठीक है। अगर मार्केट इस दोनों के ऊपर रहता है, ठीक है, आप लोग अच्छे तरीका से सुनिए, इस दोनों के ऊपर रहता है तो मार्केट का trending इसका मतलब है अप है, ठीक है। क्लियर कट समझ में आ गया। अगर मार्केट प्रीवियस डे की क्लोजिंग यहाँ पे है, ये क्लोजिंग है, और प्रीवियस डे का लो जो है वो यहाँ पे है, ये वाला प्रीवियस डे का लो, ठीक है, जहाँ पे यहाँ पे रेंज सपोर्ट दिख रहा है। अगर मार्केट प्रीवियस डे के क्लोजिंग और प्रीवियस डे के लो के नीचे अगर trending यहाँ पे है, ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ से हम लोग ओनली सेल साइड में मार्केट को देखेंगे, ठीक है। दोनों क्लियर हो गया trending मार्केट के लिए। अब यहाँ पे एक चीजें और आती है, साइडवेज, साइडवेज भी तो हो सकता है मार्केट। अगर यहाँ पे प्रीवियस डे के हाई, प्रीवियस डे के लो, सिंपल सा है, इसके बीच में अगर मार्केट कहीं भी मोमेंटम करता है तो ये एक पूरी तरीका से साइडवेज, साइडवेज को रिप्रेजेंट करता है। अगर इस मतलब रेंज में अगर मार्केट मोमेंटम कर रहा है और आप अगर इंटर कर रहे हैं तो आपको ट्रैप कर सकता है या फिर यहाँ पे आपको लॉसेस हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे trending मार्केट नहीं होगा। trending दो तरीका से होगा, या तो अप साइड या डाउन साइड। अप साइड के लिए अब देखो यहाँ पे मार्केट क्या हुआ है, इस दोनों के प्रीवियस डे के हाई के और क्लोजिंग के ऊपर ओपन हुआ है और सस्टेन भी इसके ऊपर कर रहा है। सिंपल सा है, अगर इसके ऊपर हुआ तो इसका मतलब है मार्केट trending अप है। तो देखिए यहाँ पे जैसे इस रेंज को एक छोटा सा रेंज और बनाया, इस रेंज को जैसे यहाँ पे इस सपोर्ट लेवल से अगर मार्केट इसके ऊपर है तो इसको एज ए सपोर्ट कंसीडर कर सकते हैं। सपोर्ट लेवल से रिजेक्शन हुआ, यहाँ पे देखिए बाय हो गया और वन वे मोमेंटम आप लोग को यहाँ से यहाँ तक मिल गया। तो कोई प्रॉब्लम यहाँ पे आप लोग को नहीं हुआ होगा। देखिए मैंने तो अपने तरफ से आपको बेस्ट दिया, सब कुछ यहाँ पे बताया कैसे है कैसे नहीं है, ड्रॉ करते कैसे करते हैं level, support, resistance, trend line, और इसके साथ में अगर मार्केट किस टाइप से ओपन होता है तो कैसा हम लोग को व्यू रखना चाहिए, ये एवरीथिंग पॉइंट टू पॉइंट मैंने आप लोग को यहाँ पे बता दिया। इसके बावजूद भी अगर आप लोग को कोई प्रॉब्लम हो सपोर्ट, रेजिस्टेंस और Intraday Levels निकालने में, तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, मैं उसको भी कंसीडर करने की कोशिश करूंगा। लेकिन जहां तक मेरा सवाल है कि इस video को देखने के बाद आपको कोई भी video यूट्यूब पे देखने की ज़रूरत नहीं होगी और आज के बाद आप लेवल खुद से निकाल पाएंगे, ठीक है। तो गाइज मुझे उम्मीद है कि इस video से आप लोगों ने बहुत कुछ सीखा होगा। इसके बावजूद भी कोई आप लोग को टॉपिक लगता है कि इस टॉपिक को कवर करना चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करें, मैं उस टॉपिक को जरूर नेक्स्ट video में कवर करना चाहूंगा। तो गाइज video पसंद आए तो video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में न्यू है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much for your love and support.